Welcome back to VIKAS LIFESTYLE. आज हम खड़े हैं जापानीज hatchback कार के सामने, जिसका नाम है मारुति सुजुकी Swift. 1983 में लॉन्च हुई थी और अभी आप इसका फोर्थ जनरेशन वेरिएंट देख रहे हैं। पेट्रोल, डीजल और ऑटोमेटिक में आती थी। 2018 में पेट्रोल मॉडल की एक्स शोरूम कॉस्ट थी पाँच लाख रुपए और टॉप मॉडल की कीमत थी आठ लाख तीस हज़ार रुपये। और अभी आप इसका 2018 मैन्युफैक्चरिंग वीडीआई मॉडल देख रहे हैं। 2018 world urban car of the year award के लिए दुनिया की टॉप थ्री कार में से एक है Swift. Famous car designer Kimitoshi Sato ने डिज़ाइन किया है मारुति सुजुकी Swift को। Front engine front wheel drive है मारुति Swift. मारुति के हल टेक बी प्लेटफॉर्म पे बनी है मारुति सुजुकी Swift, जिस पे डिज़ायर, बलेनो, इग्निस और सोलियो भी बनी है। डीजल में आपको चार वेरिएंट मिलते थे। बेसिक मॉडल था एलडीआई, उसके जस्ट ऊपर आता था वीडीआई जो आप अपने सामने देख रहे हैं, उसके ऊपर आता था जेडडीआई और टॉप मॉडल था जेडडीआई प्लस। इसी तरीके से पेट्रोल में भी चार मॉडल आते थे, L X I, V X I, Z X I और जेड एक्स आई प्लस। एक अप्रैल 2020 से इंडिया में स्टेज सिक्स यानी कि बी एस सिक्स नॉर्म्स आ गए, जिसकी वजह से कई ऑटो मैन्युफैक्चरर ने अपने पोर्टफोलियो में डीजल मॉडलों को कम कर दिया और मारुति ने तो बी एस सिक्स मानक लागू होने के साथ ही अपने पोर्टफोलियो में डीजल मॉडलों को ही बंद कर दिया। लेकिन आज भी इंडिया में लोगों की पहली पसंद है Maruti Suzuki Swift. 28.40 company mileage claim करती थी मारुति सुजुकी Swift VDI में, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे बेस्ट था। फाइव इयर्स के लिए एस्टिमेटेड मेंटेनेंस कॉस्ट है सत्ताईस हज़ार रुपये। आइए बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल की। इस वाले मॉडल में आपको फॉग लैम्प का ऑप्शन नहीं मिलता था, इसलिए यहाँ पे ग्रिल दी गई हुई है। यहाँ मिलेंगे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स, टर्न इंडिकेटर का सेटअप भी इसी में दे रखा हुआ है। टॉप वेरिएंट में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते थे एलईडी डीआरएल के साथ में। यहाँ मिलेगा फुल ब्लैक ग्रिल के साथ में मारुति सुजुकी का क्रोम लोगो। इसकी फ्रंट प्रोफाइल मिनी कूपर के जैसे है। यहाँ मिलेगा डुअल वाइपर एंड वॉशर का सेटअप। इंडिया, जापान, हंगरी और थाईलैंड में असेंबली होती है मारुति सुजुकी Swift की। प्लेन रूफ्स है, यहाँ पे मिलेगा roof antenna. Manually foldable, electrically adjustable outside mirrors है टर्न इंडिकेटर के साथ में। Body colour ORVM, door handles मिलेंगे। फेंडर्स पे मिलेगा DDiS यानी कि डीजल डायरेक्ट इंजेक्शन सिस्टम की बैजिंग। आइए बात करते हैं डायमेंशन की। 3.8 मीटर लेंथ है, 1.5 मीटर हाइट है, 163 mm ग्राउंड क्लियरेंस है मारुति सुजुकी Swift का। 2450 व्हील बेस है। साइड प्रोफाइल से देखने में ये थ्री डोर कार लगती है, क्योंकि रियर डोर हैंडल्स का सेटअप आपको सी पिलर्स पे मिलेगा। मारुति सुजुकी डिजायर के नाम से इसका सेडान वर्जन भी आता है। 2018 में Swift की एवरेज मंथली सेल थी 18,635 यूनिट। यहाँ मिलेंगे आपको आर फोर्टीन साइज के स्टील व्हील, फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। 165 80 आर फोर्टीन टायर प्रोफाइल है।
यहाँ मिलेगा आपको रिसेस टू डोर हैंडल का सेटअप। रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। टॉप वेरिएंट में अलॉय व्हील का भी ऑप्शन है। फ्रंट में आपको मैकफर्सन स्टड और रियर में आपको टॉरिजन बीम एक्सल सस्पेंशन मिलेंगे। अभी आप इसका पर्ल आर्किटिक वाइट कलर देख रहे हैं। सेफ्टी features में dual front airbag, ABS with EBD, brake assist, security alarm system, front seat belt with pretensioner and force limiter, ISOFIX child seat, speed sensitive automatic door locks, seat belt reminder and buzzer driver side, day and night adjustable IRVM, engine immobiliser जैसे सेफ्टी features मिलेंगे। सॉलिड हल टेक प्लेटफॉर्म पे बनी है मारुति सुजुकी Swift. रियर प्रोफाइल से भी काफ़ी प्रीमियम है Swift. यहाँ मिलेंगे body colour bumpers, exhaust tail pipe, 163 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है Swift में। यहाँ मिलेगा आपको LED rear combination lamps. Rear profile से भी काफ़ी मैस्कुलर है Swift. यहाँ मिलेगा आपको सुजुकी का लोगो, Swift की बैजिंग। रियर डिफॉगर का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको high mount stop lamp, roof antenna. आपकी फेवरेट कार कौन सी है जिसकी मैन्युफैक्चरिंग अब नहीं हो रही है? कमेंट में ज़रूर बताएं। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ मिलेगा आपको दो सौ अड़सठ लीटर का boot space. Rear seats fold करने पे 579 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। यहाँ पे मिलेगा आपको टूल किट रखने का सेटअप। दोनों ही तरफ हुक दिए गए हैं लगेज को बांधने के लिए। और यहाँ पे मिलेगा आपको 165 80 आर फोर्टीन साइज के स्पेयर व्हील्स। 2018 से लेकर 2023 यानी कि पाँच सालों में ये कार 1,50,000 किलोमीटर से ज़्यादा चल चुकी है। आइए बूट क्लोज करते हैं। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल के देखते हैं। फोर स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम मिलता था Swift VDI में। यहाँ मिलेगा speakers, bottle holder, power window के कंट्रोल, थोड़ा स्पेस। यहाँ पे एडिशनल एसेसरीज में बकेट सीट कवर लगे हुए हैं। यहाँ पे आपको ग्रे फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलेगी। फिक्स हेड रेस्ट है। आर्म रेस्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता। Driver and co driver seats के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी। यहाँ पे मिलेगा आपको bottle holder. Rear AC vents का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता था। प्लेन रूफ्स है। रीडिंग लाइट का ऑप्शन आपको यहाँ नहीं मिलेगा। हैंडल बार और ऐसे दिखता है मारुति सुजुकी Swift VDI का डैशबोर्ड। ब्लैक इंटीरियर के साथ में सिल्वर फिनिश है। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलेगा। Driver side auto down power windows मिलेगी। यहाँ मिलेगा स्पीकर्स, बॉटल होल्डर, काफ़ी स्पेस, पावर विंडो के कंट्रोल्स, ORVM के कंट्रोल्स, थोड़ा स्पेस। यहाँ पे मिलेगा आपको टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन।
यहाँ पे मिलेगा आपको विन नंबर की badging. Six way manually adjustable driver seats है, हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स है। यहाँ मिलेंगे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट। यहाँ पे मिलेगा आपको flat bottom steering wheel, three spoke steering wheel है, मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील के साथ में। यहाँ पे मिलेगा आपको पैडल्स, बोनट खोलने का लीवर, लाइट के कंट्रोल्स, एसी वेंट्स। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ पे मिलेगा मैनुअल हैंड ब्रेक और यहाँ पे मिलेगा आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। यहाँ मिलेगा आपको दो glass holder, aux USB, twelve volt का पोर्ट। यहाँ मिलेगा आपको single zone common fan speed control manual AC और यहाँ पे मिलेगा आपको double din music system. Support करेगा aux, USB, Bluetooth, FM radio, steering mounted audio, calling controls. यहाँ मिलेगा सीडी के ऑप्शन, एफएम एएम मीडिया के बटन्स। यहाँ मिलेगा दो एसी वेंट्स, हजार लाइट। यहाँ पे मिलेगा आपको ग्लव बॉक्स में काफ़ी स्पेस। डैशबोर्ड में ब्लैक इंटीरियर है। यहाँ मिलेगा आपको co driver side sun visor with mirror का ऑप्शन। यहाँ पे मिलेगा आपको reading lights, driver side sun visor और ये है flat bottom steering wheel. Top variant में आपको लेदराइज स्टीयरिंग व्हील का ऑप्शन मिलता था। यहाँ पे वॉल्यूम के कंट्रोल्स, ये यहाँ पे फ़ोन और वॉइस कंट्रोल। यहाँ मिलेगा आपको शानदार instrument cluster. One lakh sixty one thousand kilometre चल चुकी है ये कार फाइव ईयर्स में। आइए देखते हैं डीजल इंजन। यहाँ मिलेगा आपको बारह सौ अड़तालीस C C four cylinder inline four valve D O S C D D I S diesel engine, जो कि पावर जनरेट करेगा चौहत्तर बी एच पी की चार हज़ार आर पी एम पे, टॉर्क प्रोड्यूस करेगा एक सौ नब्बे एन एम का दो हज़ार आर पी एम पे। कंपनी माइलेज क्लेम करती है ट्वेंटी एट पॉइंट फोर किलोमीटर प्रति लीटर का। Front engine front wheel drive है टर्बो चार्जर के साथ में। यहाँ पे मिलेगा five speed manual gear box. Maruti दो साल चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी देती थी Swift में। Swift VDI diesel को डिसकंटिन्यू हुए तीन साल हो गए, लेकिन अभी भी लोगों की ये पहली पसंद है। आपको Swift VDI diesel कैसी लगती थी प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।
I used to sleep with open eyes. I used to pray just to keep us alive.
Automobile से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो करें।